आप भी आज कहेंगे, अरे dosa बनाना कितना आसान काम है, वो भी इतना कुरकुरा। इसके लिए हमने चावल को भिगो दिया था, चार से पाँच घंटे तक भिगो के रखेंगे, फिर दो से तीन पानी तक अच्छे से धो देंगे और फिर इसके बाद इसे हम ग्राइंडर जार में धीरे धीरे करते हुए रुक रुक करके अच्छा सा पेस्ट बनाएँगे, ताकि चावल जो है अच्छी तरह से जो है पिस जाए। और ऐसे पीसने के बाद में थोड़ा सा पानी डाल देंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा पतला हमें रखना है। और डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हरी मिर्च बारीक बारीक कट कर लेंगे, डाल देंगे। थोड़ा सा अदरक को क्रश करके इसमें डाल दें, चाहे तो आप पीस भी लें। तो काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं, धनिया पत्ती को बारीक बारीक कट कर ले और इसमें डाल दें और बस इसको मिला लेना है। आपकी इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे होंगे कि इसे हमें पतला ही रखना है अभी, क्योंकि ये बहुत फटाफट बनने वाला है। बनाने में आसान और खाने में तो फिर बहुत मज़े आने वाले हैं। तो पहले हम ऑयलिंग कर लेंगे पैन की और उसके बाद बड़े चम्मच लेकर के थोड़ा थोड़ा इसमें हम डालते जाएँगे। रैंडमली आप कहीं पे भी डालते जाएं, बस करना क्या है कि पूरा जो तवा जो है वो पूरा पैन जो है वो कवर कर देना है और बहुत ज़्यादा मोटी लेयर नहीं बनानी, एक एक बार बस डालते जाएंगे। यहाँ अगर बीच में लगेगा छोटा चम्मच है उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। देखिए बार बार बीच बीच में जहाँ पे रह जा रहा है वहाँ पे हम डाल देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। जब बनेगा तो वो कंप्लीट एकदम बहुत अच्छा बन जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे मीडियम आंच पे रखेंगे और धीरे धीरे पकने देंगे, अभी पलटने की कोशिश नहीं करेंगे, बस हल्का सा ऑयल डालेंगे और देखिए बस धीरे धीरे साइड से देखिए छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। और बस यहाँ पे बहुत इजीली देखिए आराम से ये पलट जाता है। आपको चाहिए एकदम क्रंची चाहिए तो थोड़ा सा आप और रख ले, बस देखिए पलटा और इसे सर्व कर लेना। बस गर्मा गर्म खाएंगे, साथ में कोई चटनी ले, अचार ले, सॉस ले, जो भी पसंद हो। देखा कितना जल्दी बन के तैयार हो गया। आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, बना के भी जरूर देखिएगा और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.